Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे railway न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में। देखो, यहाँ पे रेलवे मंत्रालय की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है और अब जो फ्यूचर वैकेंसीज railway की आएंगी उसमें सिलेक्शन लेना आप कह सकते हैं कि और भी थोड़ा मुश्किल होने वाला है। क्या रीज़न है इसके पीछे, आपको ऑफिशियल, आ, जो यहाँ पे चीज़ें सामने आई वो मैं दिखाऊंगा। तो वीडियो आपको कंप्लीट देखना है। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए, यहाँ पे क्या है कि, आ, आपको पता है कि समय-समय पर राज्यसभा लोकसभा में जो है रेल मंत्री से या रेलवे मंत्रालय से जवाब तलब किया जाता है। तो यहाँ पर हाल ही में अग्निवीरों को railway की नौकरियों में 15% तक का आरक्षण देने पर मोहर लग चुकी है। ठीक है, ये बहुत दिन पहले जब अग्निवीर योजना स्टार्ट हुई थी उस टाइम पे जब छात्रों ने प्रदर्शन वगैरह किए थे कि भाई अग्निवीरों को क्या बेनिफिट है, तो उस टाइम पे इन्होंने आश्वासन दिया था कि आपको सभी जॉब्स में रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो railway ने 15% जो आरक्षण है वो इनके लिए रख दिया है। अब आपके लिए डिफिकल्टी कैसे हो सकती है अगर आप अग्निवीर नहीं है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले एक बार इस आर्टिकल को पढ़ लेते हैं। भारतीय सेना में अग्निवीर के रूप में काम करने वाले युवाओं को railway बोर्ड की नौकरियों में 15% तक आरक्षण दिया जा रहा है। यह आरक्षण राजपत्रित पदों के लिए लेवल 1 में 10% एवं लेवल 2 एवं उससे ऊपर के पदों में 5% होगा। देखो, लेवल 1 में यानी कि ग्रुप डी में जो है ये 10% रहेगा, लेवल 2 और उससे ऊपर के पदों में ये 5% रहेगा। यानी कि जैसे एनटीपीसी हो गया, एएलपी हो गया, लेवल 2 और उससे ऊपर वाली जो आती है, टेक्नीशियन हो गया, इन सभी में ये आपका जो है 5% रहेगा। 4 वर्ष तक काम करने वाले अग्निवीरों को शारीरिक दक्षता परीक्षा के साथ, आ, छूट के साथ आरपीएफ या आरपीएसएफ में कांस्टेबल के पद के लिए 10% आरक्षण दिया जाता है। देखो, अब एक तो इनको जो आरपीएफ है उसमें 10% मिलेगा, साथ ही जैसे ग्रुप डी में, आ, जो है आपकी दौड़ वगैरह होती है उसमें इनको रिलैक्सेशन मिलेगा, और जहाँ तक मुझे लगता है आरपीएफ में भी इनको रनिंग वगैरह नहीं करनी होगी, यानी कि फिजिकल इनको नहीं देना होगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि देखो, जो एक बंदा है जो अग्निवीर नहीं है उसके लिए डिफिकल्टी बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी अभी आगे आपको पता लगेगा, पहले इसको एक बार पूरा पढ़ लेते हैं। यह जानकारी राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के प्रश्न के उत्तर में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दी है। ठीक है, तो देखो रेलवे मंत्रालय की तरफ से ऑफिशियल बयान है ये। रेल मंत्री ने बताया कि अग्निवीरों को मौजूदा उम्र सीमा से पहले बैच को 5 वर्ष एवं बाद के बैचों को 3 वर्ष की छूट दी जाएगी और साथ ही इनको एज में भी रिलैक्सेशन मिलेगा, ये भी इन्होंने बताया है। इसके अतिरिक्त railway पुलिस बल में कांस्टेबल पद के लिए भर्ती में अग्निवीरों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में छूट दी जाएगी। जैसा मैंने अभी आपको बताया, इनको आरपीएफ में भी फिजिकल में रिलैक्सेशन मिल जाएगा, बिना फिजिकल के इनका <coughs> सिलेक्शन होगा। ठीक है, भर्तियों के बारे में उन्होंने बताया कि वर्ष 2018-19 से 30 जून 2023 तक लगभग 3 लाख युवाओं को railway में नौकरियां दी गई हैं। ठीक है, तो वैकेंसीज को लेकर इन्होंने पुराना डाटा जो है वो यहाँ पे गिनवा दिया है कि 2018 से लेकर 23 तक हमने 3 लाख युवाओं को railway में नौकरियां दी हैं।
हालांकि आंकड़ा तीन लाख किस तरह है ये मेरी समझ से बाहर है, क्योंकि ग्रुप डी एनटीपीसी को अगर सभी को भी मिलाते हो तो तीन लाख से थोड़ा कम ही रहेगा, लेकिन फिर भी अप्रॉक्स फिगर में ये तीन लाख बता रहे हैं। इनमें एक लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ उनचास आवेदकों को ग्रुप सी पदों के लिए और एक लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी उम्मीदवारों को लेवल वन पदों के लिए चुना गया है। तो इन्होंने दोनों ग्रुप डी वाली भी जोड़ दी, अट्ठारह उन्नीस वाली एनटीपीसी वगैरह सारा जोड़ के डाटा बता रहे हैं। रेलवे में रिक्तियों के संबंध में बताया कि पहली जुलाई दो हज़ार तेईस तक रेलवे में ग्रुप ए बी सी में ढाई लाख से ज़्यादा रिक्तियां हैं। ठीक है, उत्तरी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा बत्तीस हज़ार छः सौ छत्तीस, पूर्वी क्षेत्र में तीस हज़ार पचासी, पश्चिमी क्षेत्र में पच्चीस हज़ार एवं मध्य क्षेत्र में पच्चीस हज़ार तीन सौ चौरासी रिक्तियां हैं। अब ये तो बोल रहे हैं कि भाई वैकेंसी तो है, लेकिन ये नहीं बोल रहे हैं कि वैकेंसी निकालेंगे कब। ठीक है, बाकी अब देखो मैं आपको समझाता हूँ कि अब आपके लिए मुश्किल कैसे बढ़ने वाली है। पहले से आपको पता होगा कि जैसे मैं अगर ग्रुप डी की स्पेशल बात करता हूँ, पहले बीस परसेंट रिजर्वेशन यहाँ पे सी सी यानी कि अप्रेंटिसशिप वालों के लिए सीट्स यहाँ पे रिजर्व रहती हैं। अगर हंड्रेड सीट आती है तो बीस सीट उनके लिए रिजर्व रहेगी। यहाँ पे मैं हंड्रेड भी लिख लेता हूँ कि अगर मान लिया सौ सीट आती हैं तो बीस सीट जाएंगी सीसीओ वालों के लिए फिक्स। बीस परसेंट का रिजर्वेशन ही एक्स सर्विसमैन के लिए भी होता है। हालांकि चलो वो सीट्स पूरी फुलफिल नहीं होती है, वो नॉर्मल कैंडिडेट को मिल जाती है, लेकिन रिजर्वेशन तो रहता है। उसके अलावा अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे ये दस परसेंट चला जाएगा अब अग्निवीरों के लिए, कितना हो गया पचास परसेंट, तो ये मोटा मोटा ही हो गया। ठीक है, अब इसके अलावा जो पचास परसेंट सीट बचेंगी, अगर सौ सीट आती है उसमें से पचास तो ये गई, पचास जो बचेंगी, अब उस पचास में देखो ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन हो गया दस परसेंट का, एस सी एस टी का रिजर्वेशन हो गया, ओ बी सी का रिजर्वेशन हो गया, P W B D candidate का रिजर्वेशन हो गया, यानी कि इनकी सीट्स भी रिजर्व रहती है। तो बचेगा क्या, एक नॉर्मल कैंडिडेट जो ना पी डब्ल्यू बी डी है, ठीक है, जो यहाँ पे ना ओ बी सी है, जो ना एस सी एस टी है, जो ना ई डब्ल्यू एस है, एक you are candidate है, जो ना एक सर्विसमैन है, ना सी सी ए है और ना ही वो जो है आपका अग्निवीर है, तो उसके लिए क्या बचेगा? उसके लिए मुश्किल से यहाँ पे पाँच से सात परसेंट सीट बचेंगी, यानी कि सौ सीट में से पाँच से सात सीट पर ही वो फाइट करेगा। तो ये मैं आपको समझाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ कि आगे आगे चीज़ें डिफिकल्ट होने वाली है और ये चीज़ें यहाँ पे कंफर्म हो चुकी है कि पंद्रह प्रतिशत का जो आरक्षण है वो इनको मिलना ही है। तो फ्यूचर वैकेंसी में इनको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। हालांकि अगर अग्निवीर का बैच अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ तो आने वाली वैकेंसी में शायद वो यहाँ पे अपना हाथ ना आजमाए, लेकिन उसके बाद जो वैकेंसी आएंगी, जब भी इनका <clears throat> पहला बैच कंप्लीट हो जाएगा, चार साल वाला, चार साल करके जो हट जाएंगे वहाँ से अग्निवीर से, उन सभी को ये चीज़ें मिलने वाली है और ये एक नॉर्मल कैंडिडेट के लिए डिफिकल्टी उत्पन्न कर सकती हैं। बाकी आपके इस बारे में क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।